Hello friends, welcome to my channel. आज हम umbrella cut angrakha pattern kurti की कटिंग और Stitching करेंगे। तो इसके लिए हमने थ्री मीटर फैब्रिक लिया है, ये हमने कॉटन का लिया है। तो सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। तो इसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड किया है। ये देखिए यहाँ पर ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। और टॉप पार्ट की जो लेंथ है वो हमने फिफ्टीन इंच ली है। अभी यहाँ पर हम शोल्डर लेंगे तो शोल्डर मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। अभी यहीं से हम आर्मोल लेंगे तो आर्मोल भी मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ते हुए स्ट्रेट लाइन ड्रा करेंगे। अभी यहाँ पर हमें चेस्ट का fourth part plus two inch margin लेना है तो मैं ले रही हूँ इलेवन इंच। आपका जो चेस्ट का साइज़ है उसको फोर से डिवाइड करना है plus two inch margin add कर लेना है। अभी यहाँ पर हमें कमर का fourth part plus two inch margin लेना है तो मैं ले रही हूँ नाइन इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे और यहाँ पर हम वन इंच ऊपर मार्क कर लेंगे और हल्का सा राउंड शेप दे देंगे। अभी हम आर्मोल ड्रॉ करेंगे तो इस लाइन का हमें हाफ लेना है और यहाँ से हम आर्मोल ड्रॉ करेंगे। ये हमारा बैक का आर्मोल है और हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्मोल भी ड्रॉ कर लेंगे। अभी हम नेक की मार्किंग करेंगे तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ थ्री इंच और नेक डीप में ले रही हूँ सिक्स इंच फ्रंट के लिए और बैक के लिए मैं ले रही हूँ फोर इंच। उसके बाद बैक नेक के लिए हम राउंड शेप दे देंगे और फ्रंट नेक के लिए हमें कर्व वी शेप देना है इस तरह से। तो मार्किंग हो गई है। अभी हम कटिंग करेंगे तो सबसे पहले हम बैक नेक और बैक आर्मोल से कटिंग करेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर कटिंग कर ली है। अभी हम इसे ओपन करेंगे और बैक पार्ट को साइड में रखेंगे और फ्रंट पार्ट को फिर से फोल्ड करेंगे और फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग करेंगे। तो हमने फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर ली है। अभी हम इसे ओपन करके रखेंगे। अभी यहाँ पर हम अंगरखा पैटर्न ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पर लेफ़्ट साइड में हम वन इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ से हमें इस तरह से कर्व शेप देते हुए इसे जॉइन करना है।
तो इस तरह से इसे हम जॉइन कर लेंगे यहाँ पर कर्व शेप देते हुए और इसकी कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से हमने कटिंग कर ली है। अभी इस पार्ट की हमें कोई ज़रूरत नहीं है तो इसे हम हटा देंगे और इसी शेप का हम एक और पार्ट कट कर लेंगे। तो इसके लिए हमने ये फैब्रिक लिया है। तो फैब्रिक को हम सीधा रखेंगे और इसके ऊपर हम इस पार्ट को उल्टा रख देंगे। दोनों पार्ट्स की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ रखनी है और उसके बाद इसी शेप में इसकी कटिंग कर लेनी है। तो इस तरह से हमने इसकी कटिंग कर ली है। अभी राइट वाला पार्ट हमें लेफ़्ट वाले पार्ट के ऊपर इस तरह से ओवरलैप करते हुए रखना है। अभी हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे तो हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड किया है। ये देखिए यहाँ पर ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है और ये फोर फोल्ड हमने लिया है 8.5 इंच का। जितना आपका आर्म होल है उससे दो से तीन इंच ज़्यादा लेना है और स्लीव्स की लेंथ हमने ली है 14 इंच। अभी यहाँ ओपन साइड से थ्री इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ से स्लीव्स का शेप देंगे। इस तरह से हमें स्लीव का शेप दे देना है। अब यहाँ स्लीव बॉटम लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। तो हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है। अभी हम इसे ओपन करेंगे और यहाँ पर हमें फ्रंट का आर्मोल ड्रा कर लेना है हाफ इंच अंदर से और इसकी कटिंग कर लेनी है। तो हमने फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर ली है। अभी हम बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे तो इसके लिए हमने फैब्रिक को टू फोल्ड करके रखा है। ये देखिए यहाँ पर ओपन साइड है। अभी इसे एक कॉर्नर से उठाते हुए हम ट्रायंगल में फोल्ड करेंगे। तो देखिए हमने इसे फोल्ड कर लिया है। यहाँ पर हमारी ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। और जो हमने टॉप पार्ट कट किया था इसे हम यहाँ पर रखेंगे और यहाँ पर हम कमर का निशान लगा लेंगे। अभी हम लेंथ लेंगे बॉटम पार्ट की। तो बॉटम पार्ट की लेंथ मैं ले रही हूँ थर्टी इंच। तो इंची टेप को सरकाते हुए पूरे में हमें थर्टी इंच पर मार्क कर लेना है।
और इन सारे पॉइंट्स को जोड़ देना है राउंड शेप में। और उसके बाद हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। तो यहाँ से जब हम कट करेंगे तो हाफ़ इंच का मार्जिन छोड़ना है और उसके बाद इसकी कटिंग कर लेनी है। और यहाँ पर हम इसे इसी लाइन से कट कर लेंगे। अभी यहाँ पर देखिए हमारे दो पार्ट्स कम आए हैं तो हम दो पार्ट्स के जॉइंट्स लगा लेंगे यहाँ पर। तो इस तरह से फैब्रिक को हमें डबल करते हुए रखना है और हाफ़ इंच ऊपर चढ़ाते हुए रखेंगे क्योंकि हाफ़ इंच हमारा सिलाई में जाएगा। और उसके बाद हमें नीचे का कपड़ा देखते हुए इसे इसी शेप में ड्रॉ कर लेना है और इसकी कटिंग कर लेनी है। तो इस तरह से हमने जॉइंट के लिए दो पार्ट्स निकाल लिए हैं। अभी हम यहाँ पर पिन लगा लेंगे। तो जिसे कि जब हम स्टिचिंग करेंगे तो ये जॉइंट्स लगाने में हमें आसानी होगी। तो इस तरह से हमने बॉटम पार्ट की कटिंग कर ली है। अभी हम इसे ओपन करेंगे। तो इस तरह से ये हमारे पास दो पार्ट्स है फ्रंट और बैक के लिए। ये देखिए। अभी हम स्टिचिंग करेंगे तो ये हमने फ्रंट का पार्ट लिया है। तो यहाँ पर हमें पाइपिंग लगानी है नेकलाइन में। तो इसके लिए ये हमने तिरछी पट्टी ली है। तो इस पट्टी को हम रॉन्ग साइड से रखेंगे। तो इस पट्टी को हमें रॉन्ग साइड से स्टिच करना है। और सेम इसी तरह से दूसरे साइड के लिए भी हमने तिरछी पट्टी ली है। इसे भी हम रॉन्ग साइड से स्टिच करेंगे। तो इस तरह से हमने स्ट्रिप को यहाँ पर स्टिच कर लिया है दोनों पार्ट्स में। अभी यहाँ पर हम छोटे छोटे कट्स लगा लेंगे। तो ये कट्स लगाने के बाद हमारी स्ट्रिप इजीली टर्न हो जाएगी सीधी साइड में। उसके बाद हमें स्ट्रिप को सीधी साइड में टर्न कर लेना है। तो ये जो सिलाई वाला मार्जिन है, इसे हमें अच्छे से नेल से प्रेस करना है। और उसके बाद इस स्ट्रिप को हम यहाँ पर डबल फोल्ड कर देंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। और इसी तरह से हमें दूसरे साइड की स्ट्रिप को भी डबल फोल्ड कर देना है सीधी साइड में। तो इस तरह से हमें स्ट्रिप को यहाँ पर अटैच कर लेना है। अभी इस पार्ट को हम इसके ऊपर ओवरलैप कर लेंगे।
उसके बाद हमें यहाँ पर नेक डीप चेक कर लेना है और यहाँ पर हम पिंस लगा लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर सिलाई लगा सकते हैं। उसके बाद हमें यहाँ पर सिलाई लगानी है और दोनों पार्ट्स को अटैच कर लेना है तो ये हमारा फ्रंट का पार्ट रेडी हो जाएगा। अभी हम बैक नेक बनाएंगे तो बैक नेक बनाने के लिए हमने तिरछी पट्टी ली है, क्रॉस स्ट्रिप। इस पट्टी को हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और किनारे से सिलाई लगा देंगे। तो हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। उसके बाद यहाँ पर हमें छोटे-छोटे कट्स लगा लेने हैं और कट लगाने के बाद इस स्ट्रिप को हमें रॉन्ग साइड में डबल फोल्ड करके टॉप स्टिच लगा लेना है। तो इस तरह से हमने बैक नेक बना लिया है। अभी हम फ्रंट का पार्ट इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और शोल्डर्स अटैच कर लेंगे। अभी स्लीव्स में हम ये स्ट्रिप अटैच करेंगे। तो स्ट्रिप की जो लेंथ है वो हमने 1.5 इंच की ली है। स्ट्रिप को हम रॉन्ग साइड से स्टिच करेंगे। तो हमने स्ट्रिप को स्टिच कर लिया है। अभी हम स्ट्रिप को सीधी साइड में टर्न करेंगे और इसे डबल फोल्ड कर देंगे। तो इस तरह से हमने दोनों स्लीव्स में स्ट्रिप को अटैच कर लिया है। ये देखिए, अभी हम शोल्डर पे स्लीव्स को अटैच करेंगे। तो स्लीव्स को हमें शोल्डर के ऊपर उल्टा रख देना है और इसे स्टिच कर लेना है। इसी तरह से दूसरा स्लीव्स भी हम अटैच कर लेंगे। तो हमने दोनों स्लीव्स को अटैच कर लिया है। अभी हम टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को अटैच करेंगे। तो टॉप पार्ट को हमें बॉटम पार्ट के ऊपर उल्टा रख देना है और इसे स्टिच कर लेना है। इसी तरह से बैक पार्ट के टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को भी स्टिच कर लेंगे। तो हमने टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को अटैच कर लिया है। अभी बॉटम में जो हमारा जॉइंट आया था इसे भी हमने स्टिच कर लिया है। अभी ये हमने डोरी बनाई है, तो ये दो डोरियाँ हमने बनाई हैं। तो जब हम फिटिंग करेंगे दोनों साइड से तो इन डोरियों को हम यहाँ पर स्टिच कर लेंगे इस तरह से और इसके बॉटम को हमें डबल फोल्ड कर देना है।